सनातन संस्कृति को मानने वाले लोग हैं, भगवान श्री राम को मानने वाले लोग हैं। ये भारत हमेशा से ऋषि मुनियों का देश रहा है। समाज के सभी वर्गों के लिए काम उन्होंने किया। ऐसा कोई भी वर्ग नहीं है, ऐसा कोई भी समाज नहीं है जिसके लिए उन्होंने काम नहीं किया। और हमारी पार्टी देश के लिए काम करती है, भारत माता के लिए काम करता है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Headlines Bihar और मैं हूं आपके साथ शिवम। अभी हम मौजूद हैं माता सीता की पावन धरती, जन्म धरती सीतामढ़ी में। और जैसा कि आप जानते हैं, सीतामढ़ी को बीजेपी का गढ़ कहा जाता है और इसी गढ़ के एक महारथी यानी सीतामढ़ी के अंतर्गत बथनाहा विधानसभा के विधायक, युवा विधायक अनिल कुमार जी हमारे साथ मौजूद हैं। इनके साथ आज हम देश में चल रहा है, Bihar में चल रहा है राजनीतिक घटनाक्रम पर चर्चा करेंगे। सबसे पहला अनिल जी, आपका स्वागत है Headlines Bihar में।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
तो कल बागेश्वर बाबा तो आ गए हैं Bihar में।
हाँ, स्वागत है बागेश्वर बाबा का Bihar के पावन धरती पर।
जैसा कि आप जान रहे हैं, Bihar के पर्यावरण मंत्री तेज प्रताप यादव ने बहुत सारा बयान दिया था, विवादित बयान दिया था कि उनको हम एयरपोर्ट पे घेराव करने का काम करेंगे, लेकिन ऐसा कुछ तो देखा नहीं गया। मनोज तिवारी जी खुद ड्राइव करके उनको होटल तक ले गए थे।
हाँ, वो तेज प्रताप जी बोलते हैं, उनका अपना विचारधारा है, वो किस तरीके से देखते हैं। और हम लोग तो सनातन संस्कृति को मानने वाले लोग हैं, भगवान श्री राम को मानने वाले लोग हैं और समाज में अच्छे विचारों का समावेश हो, ये भारत हमेशा से ऋषि मुनियों का देश रहा है। एक सांस्कृतिक रूप से मजबूत राष्ट्र रहा है, जिसकी प्रशंसा पूरे विश्व में अनेकों देश जो है करते आ रहे हैं। कोई भी संत है, उनका सम्मान करना चाहिए, क्योंकि समाज में एक अच्छे विचारों को समावेशित करने का काम वो करते हैं। और कभी-कभी ऐसा होता है कि उनके द्वारा भी कुछ ऐसी बातें निकल जाता है और जिसके कारण विवाद पैदा होता है।
कर्नाटक में विधानसभा का रिजल्ट भी आ गया, जिसमें कांग्रेस की जीत हुई है और बीजेपी का मतलब बीजेपी को सिर्फ पैंसठ सीट मिला है। तो इस पर आपका क्या कहना है? क्योंकि बीजेपी का उसमें बहुत सारी सीट घटा भी है बीजेपी का, जो पहले से मजबूत थी कर्नाटक में बीजेपी, अब कांग्रेस अब मजबूत स्थिति में हो गई है। और कांग्रेस के नेताओं का कहना है कि ऐसा ही पूरे देश में बीजेपी का हाल होगा।
अभी देखिए, हमारे करीब करीब 20-22 राज्यों में हमारी सरकार है और निश्चित रूप से कर्नाटक में काफ़ी हमारी पार्टी ने काम किया और वहाँ के लोग माननीय प्रधानमंत्री जी को देखते हैं। माननीय प्रधानमंत्री जी ने सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबका प्रयास जैसे विचारों को आगे बढ़ाने का काम किया। उन्होंने युवाओं के लिए, महिलाओं के लिए, समाज के सभी वर्गों के लिए काम उन्होंने किया। ऐसा कोई भी वर्ग नहीं है, ऐसा कोई भी समाज नहीं है जिसके लिए उन्होंने काम नहीं किया।
हम्म।
अनुसूचित जाति से लेकर के, पिछड़ों से लेकर के, सबके लिए उन्होंने बेहतर से बेहतर काम करने का प्रयास किया है।
प्रयास किया,
इंफ्रा इंफ्रास्ट्रक्चर इंफ्रास्ट्रक्चर के डेवलपमेंट में उन्होंने बहुत अच्छे काम किए।
इंफ्रास्ट्रक्चर।
लेकिन जो कर्नाटका की स्थिति थी उसमें पूरा ध्रुवीकरण की राजनीति हुआ कांग्रेस के द्वारा और जिसमें वो लोग सफल हुए। हम लोग ध्रुवीकरण की राजनीति कभी नहीं करते हैं और हमारी पार्टी देश के लिए काम करती है, भारत माता के लिए काम करता है और उसी पर हम लोग चलते भी हैं, उसी विचारधारा पर काम करते हैं और हमारी कोई हार नहीं, हमारा जो वोट परसेंटेज वहाँ है वो ठीक है और निश्चित तौर पर 2024 में उस हार से हमारा कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। हमने हारा नहीं है वहाँ पे, हमने अपनी बातों को रखा, उस जनता का हम सम्मान करते हैं वहाँ।
क्या लगता है, क्या लगता है बजरंग बली का मुद्दा आप पर ही भारी पड़ गया?
नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। बजरंगबली तो सबके भगवान हैं, वो सबके भगवान हैं। और अगर ये बजरंगबली का कोई मुद्दा ही वहाँ नहीं था, वो सबके भगवान हैं। बैन तो मान लीजिए ये शुरू हुआ बजरंग दल को लेकर के, अब पीएफआई जैसे संगठन जो अभी काम करते हैं इस देश में, उससे आप बजरंग बली बजरंग दल की तुलना कभी नहीं कर सकते हैं।
हम्म।
बजरंग दल एक सामाजिक संगठन है जो समाज को बेहतर करने के लिए काम करता है। ये जैसे पीएफआई जैसे संगठन नहीं है और उसकी तुलना करके ध्रुवीकरण करने का काम जो है कांग्रेस पार्टी ने किया, जिसका लाभ उन्होंने मिला, उन, उनको मिला। वो पीएफआई जैसे संगठन के आ, के कारण जो है ऐसा हुआ। हम लोग तो आ, आ, एक अच्छे संस्कृति को लागू करने के लिए बजरंग दल जैसे संगठन काम करते हैं और वो करते रहेंगे।
जैसा कि आप जानते हैं, कांग्रेस के कुछ नेताओं का कहना है कि बीजेपी अपनी पूरी शीर्ष नेताओं को, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और जितने भी बड़े बड़े नेता हैं वो पूरे चुनावी प्रचार में कर्नाटक में थे, लेकिन प्रभाव नहीं पड़ा है, प्रभाव पड़ता नहीं दिखा है कर्नाटक में।
देखिए, हम लोग, हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री जी भी एक कार्यकर्ता की तरह काम करते हैं। भारतीय जनता पार्टी कार्यकर्ताओं की पार्टी है। पार्टी में जो चाहे वो कितने भी बड़े मंत्री क्यों नहीं हो, बूथ तक वो जाते हैं। ऐसी कोई भी पार्टी नहीं है जिसमें लीडर्स बूथ तक घूमते हैं, बूथ तक जा पाते हैं। हम लोग पार्टी हमें जहाँ लगाती है, पार्टी हमारी माँ है और उनकी सेवा करना हमारा परम कर्तव्य बनता है। हमारे एक एक नेता को जहाँ लगाया जाता है काम के लिए, हम लोग वहाँ जाते हैं और निश्चित रूप से जाना भी चाहिए। आज इसी का परिणाम है कि पूरे विश्व में भारतीय जनता पार्टी सबसे बड़ी पार्टी है।
अपनी हार स्वीकार करते हैं कर्नाटक में।
किस बात का हार? नहीं, बिल्कुल नहीं, हम हारे हैं वहाँ।
अभी देख लीजिए आप, केंद्र में हमारी सरकार है, कई राज्यों में हमारी सरकार है और कर्नाटक में हमारा ऐसा कोई हार नहीं है, हमारा वोट परसेंटेज पूरी तरीके से बरकरार है। हमने ध्रुवीकरण की राजनीति वहाँ नहीं किया और हम जनता के जनादेश का सम्मान भी वहाँ करते हैं और निश्चित रूप से पुनः हम लोग कर्नाटक में आने वाले समय में अपनी सरकार बनाएंगे और 2024 से जो वहाँ की तीस सीटें हैं, तीसों की तीसों सीट हम लोग जीतेंगे कर्नाटका से।
जैसा कि आप जानते हैं नीतीश बाबू मिल रहे हैं विपक्षी नेताओं से, अखिलेश यादव से मिले, ममता बनर्जी जी से मिले, केजरीवाल से मिले और नवीन पटनायक जी से मिलने गए थे, लेकिन साफ शायद इनकार कर दिया उनको। आइए नाश्ता कीजिए जाइए।
अब देखिए, सपने सपने कोई भी देख सकते हैं। अब हाँ, ये मुंगेरी लाल के हसीन सपने जो है वो ये लोग सब कोई भी देख सकते हैं।
मुंगेरी लाल के
अभी देश में सिर्फ नरेंद्र मोदी जी की लहर है और क्योंकि उन्होंने काम किया है, इस देश को मजबूत करने के लिए काम किया है। सांस्कृतिक रूप से आप देख लीजिए, अयोध्या में भगवान श्री राम का मंदिर बन रहा है, आप बनारस चले जाइए, इस सारी जगहों पे काम हो रहा है। कश्मीर में धारा 370, एक ही देश में रह करके और एक दूसरे जो स्टेट हैं उसका अलग कानून है, कश्मीर का अलग कानून है। क्या ये उचित था?
हाँ हाँ।
इतना बड़ा बड़ा काम माननीय प्रधानमंत्री जी के।
क्या लगता है आपको माननीय nitish kumar Bihar के सुशासन बाबू विपक्षी नेताओं को, विपक्षी पार्टियों को एक करने में सफल हो पाएंगे? आप प्रधानमंत्री बन बन पाएंगे?
सुशासन पहले तो अपना Bihar संभालने की ज़रूरत है।
हाँ।
Bihar में आ, कितनी गरीबी है, कितनी असमानताएं हैं, आज देख लीजिए कितनी हत्याएं हो रही है Bihar प्रदेश में। आ, जो शिक्षक टीईटी पास अभ्यर्थी हैं वो रोड पर हैं, किसी भी विभाग में भी बहाली नहीं है, युवा वर्ग पूरी तरीके से त्रस्त है। तो ये पहले Bihar को संभालने की ज़रूरत है। Bihar में अभी की जो महागठबंधन सरकार है वो पूर्ण रूप से फेल है। आप स्वास्थ्य की व्यवस्था को देख लीजिए, शिक्षा व्यवस्था को देख लीजिए आप।
कुछ दिन पहले यही तो नीतीश बाबू आप लोग के साथ थे तो अच्छी थी, आप नीतीश बाबू आप लोग के साथ थे तो सरकार अच्छा चल रहा था।
हम लोग काम कर रहे हैं, हम लोग काम कर रहे थे उस समय में, जैसे हम लोग की जब सरकार थी उस समय में इतनी आप देख रहे थे कहीं पे ऐसा न्यूज आ रहा था कि हत्या हो रहा है, कहीं जहरीली शराब से लोग मर रहा है। हम लोगों ने बहुत अच्छा कंट्रोल करने का काम किया। इतने दिनों में कभी ऐसा हो रहा था, लेकिन आज देख लीजिए जब आरजेडी की सरकार आई और क्या स्थिति अभी Bihar का है, लोग Bihar आने से डर रहे हैं। तो जब Bihar की स्थिति ठीक नहीं है तो पूरे देश को कैसे वो एकजुट करेंगे।
क्या लगता है आपको 2024 के लोकसभा चुनाव में बीजेपी Bihar में 40 के 40 सीट जीत पाएगी
हंड्रेड परसेंट हम लोग
या आनंद मोहन जी का फैक्टर काम करेगा आरजेडी महागठबंधन के लिए?
हम लोग हंड्रेड परसेंट चालीस की चालीस सीट यहाँ से जीतेंगे, क्योंकि हम लोग बूथ पर काम करते हैं, हमारे कार्यकर्ता बूथ पर काम करते हैं।
राजपूत वोट पर तो इफेक्ट पड़ेगा आप लोगों को?
नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। राजपूत में एक आनंद मोहन ही जी नेता नहीं है, हमारे राजनाथ सिंह जी भी माननीय नेता हैं और हम लोगों के आदर्श हैं। और ऐसा कुछ भी नहीं होता है, उनका पॉलिटिकल अपना प्रभाव होगा जहाँ भी होगा। और निश्चित रूप से अभी हमारे देश में सिर्फ और सिर्फ जो आम जनता है वो माननीय प्रधानमंत्री जी की ओर टकटकी लगाए देखते हैं, पूरा देश पूरा विश्व देखता है और वो काम करते हैं, उसमें सारा फैक्टर खत्म हो जाता है। और ये विपक्षी जो हैं, जो ये आरजेडी और बाकी की जो गठबंधन की सरकार है, महागठबंधन की, ये सिर्फ और सिर्फ ऐसे चीज़ों पर ये काम करती है जिसका समाज के विकास से कोई लेना देना नहीं है, समाज के सुदृढ़ीकरण से कोई लेना देना नहीं है। ये जातीय उन्माद फैला करके, द्वेषपूर्ण राजनीति करके समाज को तोड़ने का काम ये लोग करना चाहते हैं और उसके बदौलत ये सत्ता हथियाना चाहते हैं।
अंत में आप Bihar की जनता, देश की जनता से क्या अपील करना चाहते हैं, क्या कहना चाहते हैं?
हमारे देश की जनता के लिए हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री काम कर रहे हैं और आने वाले समय में आ, हमारा भारत उनके नेतृत्व में विश्वगुरु बनेगा। 2024 में पुनः वो प्रधानमंत्री बनेंगे, क्योंकि इस देश की जनता और लगभग सभी राज्यों में माननीय प्रधानमंत्री जी को पसंद करते हैं और पुनः वो प्रधानमंत्री बनेंगे। Bihar के लिए हमारा यही कहना है कि Bihar में एक अच्छी व्यवस्था लागू हो। माननीय मुख्यमंत्री जी कहते हैं कि हमारा Bihar पिछड़ा है, गरीब है, आखिर इतने दिनों से आरजेडी की सरकार थी, फिर जदयू की सरकार आई, तो इतने दिनों में वो कर क्या रहे थे? जब सारा राज्य डेवलप हुआ तो Bihar क्यों पीछे रह गया? ये तो इनका तो जवाब देना होगा ना। आखिर Bihar का स्कूल आज भी इतने बुरे दौर से क्यों गुजर रहा है? Bihar में स्कूलों में शिक्षकों की कमी क्यों है? क्यों आप विकास नहीं किए? आपके पास पर्याप्त फंड भी था, केंद्र से भी फंड दिया गया, लेकिन आपने विकास क्यों किया? आज ऐसी नौबत क्यों है कि Bihar आज भी पिछड़ा है, आज भी गरीब है? तो एक विजन के साथ काम करने की ज़रूरत है। उसमें शिक्षा व्यवस्था जो समाज की, जो लोगों की जो बेसिक नीड है, उसकी पूर्ति सर्वप्रथम होनी चाहिए, जिसमें शिक्षा है, स्वास्थ्य है, बेरोजगारी है, इस पर Bihar की सरकार को काम करना चाहिए। Bihar के लोग मानसिक रूप से बहुत ही मजबूत होते हैं और वो लोग जानते हैं कि कौन क्या करता है और उसका जवाब जो है 2024 और 2025 में यहाँ की सरकार को देगा। Bihar की जनता ने मूड बना लिया है कि इस बार हम लोग भाजपा की सरकार बनाएंगे और पूर्ण बहुमत की सरकार बनाएंगे।
भगवे के रंग में रंग
एक बार भाजपा को जरूर इस बार जनता जो है मौका देगा।
बथनाहा के विधायक हम अनिल कुमार जी हमारे साथ हैं, तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद headlines Bihar से बात करने के लिए।
बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।
जैसा कि देखा आपने क्या कुछ कहा इन्होंने, देश के जो राजनीतिक घटनाक्रम देश में हो रहा है, अभी कर्नाटक विधानसभा का रिजल्ट आया, Bihar की राजनीतिक घटनाक्रम पर एवं तमाम जो Bihar में चर्चे हो रहे हैं, बागेश्वर धाम सरकार का जो एंट्री है Bihar में, नौबतपुर में कार्यक्रम हो रहा है, तो हमारे साथ थे बथनाहा विधानसभा के विधायक अनिल कुमार जी। तो खैर अन्य खबरों के लिए आप देखते रहिए headlines Bihar. Cameraman Prince Kashyap के साथ मैं शिवम, धन्यवाद।